नमस्कार दोस्तों, मैं हूं और आप देख रहे हैं डीआर। तो इन्फिनिक्स ने आज इंडिया में लॉन्च कर दिया दो नया स्मार्टफोन। एक है Infinix Hot 20 Play जो है एक 4G smartphone जिसका प्राइस किया गया है 8,999 रुपीस एंड जो दूसरा डिवाइस है which is Infinix Hot 20 5G जिसका प्राइस किया गया 11,999 रुपीस एंड ये दोनों डिवाइस मिलने वाला है एक्सक्लूसिवली ऑन Flipkart. लेकिन आज हम लोग Unboxing एंड review करने वाले हैं Infinix Hot 20 5G smartphone का। 20 प्ले का Unboxing आएगा कल दोपहर को 12 बजे। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और आपको बताते हैं Infinix Hot 20 5G में आपको क्या-क्या नया चीज मिलता है। अगर बॉक्स देखा जाए, बॉक्स का पैकेजिंग कुछ इस प्रकार का है। Infinix Hot 20 5G Dimensity 810 chipset के साथ आता है। उसके साथ साथ ये 5G chipset है, 120 हर्ट्ज का यहाँ पर आपको एक full HD plus resolution display देखने को मिलता है, which is a really good thing. बाकी अगर देखा जाए Dimensity 810 के साथ साथ 50 मेगापिक्सल का एआई डुअल कैमरा है, 5000 एमएच का battery, supports 18 watt fast charging, four GB plus three GB मतलब वर्चुअल रैम भी आपको देखने को मिलता है। मोस्ट इंपॉर्टेंटली यहाँ पर 12 डिफरेंट 5G Bands देखने को मिलता है एंड ये डुअल 5G smartphone है, मतलब दोनों 5G SIM आप चला सकते हैं। तो इतना मैं बता सकता हूँ, फ्यूचर प्रूफिंग हो गया। 12 5G band मतलब most of the 5G band इसमें आपको सपोर्टेड देखने को मिलता है। बॉक्स के अंदर दिया गया है कुछ यूजर मैनुअल, वारंटी इंफॉर्मेशन, उसके साथ साथ एक USB to type C cable, एक 18 वाट का फास्ट चार्जर जो बॉक्स के अंदर मिलता है एंड एक ट्रांसपेरेंट टीपीयू केस जो आप डिवाइस प्रोटेक्शन के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। डिवाइस अगर देखा जाए कुछ इस प्रकार का, इसका अलग-अलग कलर वेरिएंट है, so you can pick according to your preference. लेकिन अभी तक मुझे इतना पता चला है इसका एक ही मेमोरी वेरिएंट मिलने वाला है which is four GB RAM and sixty four GB ROM. ये जो फोर जीबी रैम है, मेमोरी फ्यूजन की मदद से आप इसको अप टू सेवन जीबी तक बढ़ा सकते हैं, मतलब आपको seven GB RAM and sixty four GB onboard storage मिलेगा। खाली यही नहीं, यहां पर आपको dual SIM and dedicated micro SD card slot देखने को मिलता है, मतलब आप अपने हिसाब से माइक्रो एसडी कार्ड लगा के मेमोरी को एक्सपेंड कर सकते हैं। अगर ओवरऑल लुक एंड फील देखा जाए, डिवाइस काफी स्लीक है एंड उसके साथ साथ देखने में भी काफी बढ़िया है। पीछे यहाँ पर डुअल टोन पैटर्न दिया गया है, 5G का ब्रांडिंग है, डुअल रियर कैमरा है, फ्लैश है। फ्लैश के बारे में बता दूं, यहां पर आपको पीछे भी फ्लैश मिलता है, उसके साथ साथ सेल्फी कैमरा में भी आपको सिंगल फिजिकल एलईडी फ्लैश मिलता है, which is really good. Bottom में दिया गया bottom fan speaker, USB to type C cable and उसके साथ साथ मिलता है main microphone, 3.5 metre headphone jack. Right side में दिया गया है volume rockers and power lock and unlock button and ये जो लॉक एंड अनलॉक बटन है that will work as a fingerprint scanner and जो काफी फास्ट एंड रेस्पॉन्सिव मेरे को मिला है। एंड लेफ्ट साइड में मिलता है सिम ट्रे, जैसे मैंने बताया dual SIM and dedicated micro SD card slot आप लगा सकते हैं इसमें। यूजर इंटरफेस काफी fast and responsive and as I said most importantly यहां पर आपको दिया गया है 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट। हालांकि ये वेरिएबल रिफ्रेश रेट है, आप चाहे तो इसको 60 हर्ट्ज में इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर आप इसको 120 हर्ट्ज में इस्तेमाल कर सकते हैं, नहीं तो आप ऑटो मोड में रख सकते हैं जहां पर सिस्टम ऑटोमेटिकली कॉन्फ़िगर कर लेगा कौन सा रिफ्रेश रेट आपको जरूरत है, हाई चाहिए या फिर लो चाहिए। तो ये ऑप्शन भी अवेलेबल है जो बैटरी थोड़ा बहुत आपका सेव करता है। यहां पर काफी फास्ट एंड स्टेपी एक्सपीरियंस यहां पर देखने को मिलता है। उसके साथ अगर बताओ एंड्रॉइड 12 यहां पर आउट ऑफ द बॉक्स देखने को मिलता है। इन्फिनिक्स का इसमें 13 अपडेट आएगा कि नहीं, I am not sure, अभी तक वैसा कोई कंफर्मेशन नहीं है। अगर कुछ आता है तो डेफिनेटली मैं कमेंट में पिन कर दूंगा।
और एल्स अभी तक यहाँ पर मिलता है Android 12 out of the box and उसके साथ साथ XOS 10.6.0 which is highly customizable. यहाँ पर आप अपने हिसाब से कस्टमाइज कर सकते हैं, थीम्स वॉलपेपर्स ऐसे बहुत सारे हैं। एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट एप्लीकेशन भी दिया गया, स्टार्टिंग फ्रॉम एफएम रेडियो। जो लोग अभी भी एफएम रेडियो सुनते हैं वो लोग उसका फायदा उठा सकते हैं। एंड यहाँ पर कॉम्पस का भी सपोर्ट दिया गया। बाकी जो भी डेली एसेंशियल्स है सभी चीज यहाँ पर आपको मिल जाता है। एंड एज I said काफी फास्ट एंड स्नैपी एक्सपीरियंस है। और एक चीज बता दूं, 120 हर्ट्ज Display के साथ साथ, मतलब रिफ्रेश रेट के साथ साथ यहाँ पर 180 हर्ट्ज का टच सैम्पलिंग रेट भी दिया गया, तो ओवरऑल टच रिस्पॉन्स भी यहाँ पर बहुत बढ़िया है। बात करते हैं डिस्प्ले के बारे में, यहाँ पर आपको एक full H D plus resolution display देखने को मिलता है and overall display performance seems pretty good. यहाँ पर आपको एक वाटर ड्रॉप नॉच मिलता है। अगर आप वीडियो देखना पसंद करते हैं हाई रेजोल्यूशन 60 एफपीएस वीडियोस देख सकते हैं and video playback is really good. बात करते हैं प्रोसेसर के बारे में, MediaTek Dimensity 810 का चिपसेट दिया गया which is a 5G chipset, जहां पर आपको 12 डिफरेंट 5G बैंड सपोर्ट मिलता है। मैंने डेली लाइफ में इस्तेमाल किया, काफी फ्लुएंट है। हालांकि ज्यादा टाइम के लिए फोन मेरे पास आया नहीं है। I have been using this more than 24 to 48 hours अभी तक हुआ है। I am using it as my secondary device and overall performance मुझे काफी बढ़िया मिला। इवन अगर आप हाई एंड गेम खेलना चाहते हैं, यहाँ पर आप हाई एंड गेम भी खेल सकते हैं। मैंने एक दो गेम खेला, गेमिंग परफॉर्मेंस काफी सही था। तो मुझे नहीं लगता इस प्राइस रेंज के हिसाब से 810 का जो चिपसेट है which is pretty good in fact. And यहाँ पर आपको डेली लाइफ में आप जो भी चीज करते हो वहां पर आपको अच्छा परफॉर्मेंस मिलेगा। एंड उसके साथ साथ पांच हज़ार एमएच का बैटरी है, so definitely it will last for a very long time. मतलब एक से सवा एक दिन ये बैटरी आराम से दे देगा। जहां तक 18 वॉट चार्जिंग का सपोर्ट है, मैंने पहले भी चेक किया था, मुझे लगता है 18 वॉट चार्जर से फास्ट चार्जर तो उतना ज्यादा नहीं होगा, बट स्टिल मुझे लगता है ये चार्ज होने में approximately one hour forty minutes to two hours तक लग जाएगा, जितना मुझे लगता है। बट I am assuming that मुझे ये भी चेक करना पड़ेगा क्योंकि 810 का चिपसेट है तो हो सकता है चार्जिंग थोड़ा बहुत ऑप्टिमाइज्ड हो, लेकिन स्टैंडर्ड अगर 18 वाट का अगर आप रेशियो पकड़ते हो पांच हज़ार एमएच होने में वैसा ही टाइम लगता है। बात करते हैं कैमरा के बारे में। कैमरा यूजर इंटरफेस कुछ इस प्रकार का, यहाँ पर नीचे से आप ऊपर स्वाइप कर सकते हैं, जहां पर आपको सभी टाइप का मोड्स देखने को मिल जाता है, portrait, super night, slow motion, time lapse, सभी ऑप्शंस मिल जाता है। वीडियो ऑप्शंस अवेलेबल है और अगर हम लोग थोड़ा बहुत वीडियो ऑप्शन देखते हैं, आपको 2K तक का वीडियो रिकॉर्डिंग का ऑप्शन यहाँ पर देखने को मिल जाता है। शॉर्ट वीडियो ऑप्शन है, एआई मोड है, ब्यूटी मोड है, उसके साथ साथ पोर्ट्रेट मोड है, सुपर नाइट मोड है। So you will get lot of options. And नीचे अगर ऐसे यहाँ पर ऊपर अगर यहाँ पर टैप करेंगे तब आपको 50 मेगापिक्सल का एक डेडिकेटेड मोड भी देखने को मिल जाएगा। तो अगर आप चाहते हैं तो हाई रेजोल्यूशन फोटोज भी उठा सकते हैं। स्टेबलाइजेशन यहाँ पर कुछ नहीं है। सेल्फी में भी मुझे लगता है आप जी हाँ 2K तक रिकॉर्डिंग कर सकते हैं, बाकी सेल्फी कैमरा में भी वैसा कोई स्टेबलाइजेशन नहीं है। तो कुछ इस प्रकार का यूजर इंटरफेस आपको मिलता है ऑन दिस डिवाइस. फोटोग्राफी अगर देखा जाए, मैंने ज्यादा फोटो तो नहीं खींचा है, लेकिन मैंने कुछ कुछ फोटो खींचा है। घर में थोड़ा बहुत गार्डन किया तो वहां पर बहुत सारा फ्लावर है, नया घर का सेटअप है, तो उसका कुछ कुछ फोटोज आप देख सकते हैं। Photos comes out really well, initial impression अगर देखा जाए, but as I said this is a very initial impression, तो इसको और भी टेस्ट करना पड़ेगा, उसके बाद ही मैं बता पाऊंगा इसका एग्जैक्ट कैमरा परफॉर्मेंस कैसा है। जहां तक वीडियोग्राफी का सवाल है, here are some video samples which I have captured from rear and selfie camera.
ये रेयर कैमरा फुटेज है, मैं फुल एचडी में रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ। यहाँ पर अगर फोकसिंग देखा जाए, जी हाँ, टैप टू फोकस ऑप्शन अवेलेबल है। लुक्स रियली गुड। चलिए थोड़ा बहुत बाहर का नज़ारा आपको दिखाते हैं। एंड बाहर का नज़ारा कुछ इस प्रकार का है। जी हाँ, काफ़ी धूप भी है, काफ़ी खुशनुमा वेदर है। तो अगर आप वीडियो रिकॉर्डिंग करते हैं फ्रॉम the rear camera कुछ इस प्रकार का वीडियो आपको मिलेगा। सेल्फी, अगर सेल्फी कैमरा देखा जाए कुछ इस प्रकार का सेल्फी कैमरा आपको देखने को मिलता है। सेल्फी कैमरा से भी आप फुल एच डी में रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। That's a really good add on.
In fact हालांकि वैसा कोई स्टेबलाइजेशन नहीं है, थोड़ा सा मिसमैच फैक्टर है एक्चुअली। हालांकि बजट रेंज में हम लोग को स्टेबलाइजेशन देखने को नहीं मिलता, लेकिन मिलता तो अच्छा होता। और लेट्स अगर लाइव व्यू देखा जाए, लाइव व्यू सही लग रहा है।
सो गाइस ये था first impression of Infinix Hot 20 5G smartphone which will cost you 11,999 rupees and ये Flipkart में अवेलेबल है। Flipkart में ऐसे ही बहुत सारा सेल चलता रहता है, उसके साथ साथ बहुत सारा कार्ड डिस्काउंट चलता रहता है, तो होपफुली ये आपको और भी सस्ते में मिल सकता है। जो भी है सेल डेट, बाकी अगर कुछ ऑफर मुझे मिलता है मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। तो ये था इनिशियल इंप्रेशन, इसका फुल रिव्यू बहुत ही जल्दी आने वाला है। एक्चुअली मैं कुछ दिन इस्तेमाल कर लूँ, उसके बाद इसका फुल रिव्यू लेके डेफिनेटली आऊँगा, क्योंकि इतने इनिशियली कोई एक डिवाइस के बारे में टिप्पणी करना काफ़ी मुश्किल है। लेकिन इनिशियल इंप्रेशन वाज गुड, काफ़ी एक अच्छा प्रोसेसर आपको देखने को मिलता है। Display is really good, 120 hertz, comes with 180 hertz touch sampling rate, पाँच एम एच का बैटरी है, good set of camera. Overall मुझे तो इनिशियल इंप्रेशन में काफी अच्छा लगा, लेकिन आने वाले दिनों में देखना पड़ेगा ये कितना अच्छा परफॉर्म करता है। तो गाइस कैसा लगा ये वीडियो डेफिनेटली कमेंट करके बताना। उसके साथ साथ देखो follow me Twitter, Facebook and surely on Instagram, which is Instagram से डेटाडॉक 15। तो इस वीडियो में अभी तक लेते हैं। This your host signing off from Datadock. Hope to see you in my next video. Bye bye.